Hello friends, how are you? I think all are fine. तो जैसा कि आपको पता ही है कि पहली बार जो है विधानसभा में शिक्षकों की भर्ती के बारे में आ, हमारे जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने इस चीज़ के बारे में बताया था कि किस तरह से भर्ती होगी और कितनी होंगी, उन सभी के बारे में हमने आपको डिटेल में जो हमारी सुबह वाली वीडियो थी उसमें बता दिया था। बट अब जो है कई कैंडिडेट्स के मैसेज आ रहे थे कि क्या मैम जो वैकेंसीज होंगी परमानेंट नहीं होंगी, क्या ओनली कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर ही वैकेंसी होगी। तो सबसे पहले जो फुल इन्फॉर्मेशन है वो एक बार जान लेते हैं, फिर उसके बाद ही आप कोई डिसीजन ले पाओगे। तो हरियाणा के स्कूलों में शिक्षकों की कमी दूर करेंगे, कई तरीके से भर्ती होगी। ये हमारे जो है मुख्यमंत्री साहब जी ने कहा है कि कई तरीके से भर्ती होंगी। It means जो आपकी टेम्परेरी वैकेंसी है हरियाणा कौशल रोजगार निगम के अंडर तो होंगी ही, उसके साथ साथ अदर पोर्टल्स के ज़रिए भी आपकी जो है भर्ती संपन्न की जाएगी। अब फ़िलहाल उन्होंने ये कंफर्म नहीं किया कि किस पोर्टल के माध्यम से कितनी भर्तियाँ, कैसे, क्या कुछ इसका प्रोसेस रहेगा। तो ये तो कंफर्म हो जाता है कि टेम्परेरी वैकेंसीज जो हैं वो तो आएंगी ही, बट परमानेंट वैकेंसीज़ का अभी तक कुछ कंफर्म नहीं है कि परमानेंट वैकेंसी आएंगी। बट मानना यही है सभी कैंडिडेट्स का कि जितना हो सके पॉसिबल हो सके परमानेंट वैकेंसी ही लाई जाए, क्योंकि अगर टेम्परेरी वैकेंसी देखो अब आप कंप्यूटर शिक्षकों के देख सकते हो, देखो जो हमारा उप मुख्यमंत्री है उन्होंने कहा है कि कंप्यूटर शिक्षकों का अनुबंध आगे भी बढ़ाया जाएगा। तो कॉन्ट्रैक्चुअल वैकेंसीज एक बार फिल हो जाती हैं तो ना तो उन जो टीचर्स है लग जाते हैं उनका दिल करता है, किसी का भी दिल नहीं करेगा, और ना ही उनको एकदम से ऐसे हटाया जा सकता है। तो अगर एक बार कॉन्ट्रैक्चुअल अगर ये फिल हो जाती है तो परमानेंट वैकेंसीज आपकी जो है लटकती ही रह जाएंगी, क्योंकि जो ज़रूरत है वो फुलफिल होने के बाद उस चीज़ को उतनी वैल्यू नहीं रहती। तो कोशिश यही रहेगी और आपसे भी यही गुजारिश है कि इस चीज़ की पूरा प्रयास कीजिएगा कि जो वैकेंसीज़ आए वो परमानेंट ही आए। देखो यहाँ पे जो है क्या कहा गया है कि प्रदेश के जो जो प्रदेश के जो राजकीय स्कूलों विद्यालयों में अनुबंध के आधार पर नियुक्त कंप्यूटर शिक्षकों का अनुबंध जो है इकतीस मार्च 2022 के बाद भी बढ़ाया जाएगा। हरियाणा कौशल रोजगार निगम के माध्यम से परिवार पहचान पत्र के आधार पर नए शैक्षणिक सत्र की शुरुआत करने से पहले कि यह कार्यान्वित किए जाने की संभावना है। विधायक रामनिवास के सवाल के जवाब में डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने सदन में यह जानकारी दी कि उन्होंने कहा कि उक्त शिक्षकों के हरियाणा कौशल रोजगार निगम के पोर्टल पर पंजीकरण की प्रक्रिया जारी है। यानी कि अभी जो ओल्ड है, जो पुराने हैं, उन्हीं का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। अभी फ्रेशर्स कैंडिडेट्स के लिए कोई भी साइट ओपन नहीं हुई है, लेकिन जब भी होगी आपको उसकी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी।
और जहाँ तक कोशिश रहेगी ना फ्रेशर्स के लिए ओपन ना हो तो ही बेटर है, जो वैकेंसी आए वो परमानेंट बेसिस पे आए और हमारा जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है उसके अंडर ही आए। बट अगर फिर भी अगर वैकेंसीज आती हैं हरियाणा कौशल रोज़गार निगम के अंदर, क्योंकि भाई बैठे हैं, खाली बैठे हैं, तो उससे अच्छा है कि कुछ ना कुछ, क्योंकि ये देखो कईयों की तो सिचुएशन ऐसी है कि बिल्कुल ही उनकी अगर आप उनको पाँच सात हज़ार रुपये की भी कहीं पे जॉब लग जाती है तो कुछ ना करने से तो बेटर यही है। और जो यहाँ पर आपका पता ही आपको कि, कि जो सैलरी का जो स्ट्रक्चर रखा गया है फ्रेशर्स को कितना और एक्सपीरियंस को कितना, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप एक बार देख लेना। और जब भी हमें कोई अपडेट इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। So thank you so much. Video अच्छी लगी हो तो लाइक share सब्सक्राइब करना नहीं भूले और आपके जो सजेशन या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much.